Hey guys, welcome back to channel. This is the YouTube boy with you. Defending champion Gujarat Titans ने अपने घर में गर्मी तो दिखला दी है, लेकिन क्या अपने घर से बाहर भी वही गर्मी दिखला पाएंगे या दमदार दिल्ली के दम के आगे इनकी गर्मी कम पड़ जाएगी? जी हाँ, IPL 2023 का सातवां मुकाबला गुजरात टाइटंस और दिल्ली कैपिटल्स के बीच में खेला जाने वाला है। तो आप बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ, क्योंकि हम करने वाले हैं इस मुकाबले की बात। आपको बताएंगे कौन सी टीम ये मुकाबला जीत सकती है, पिच रिपोर्ट, फैंसी टीम के साथ साथ बहुत सारी बातें इस मैच से रिलेटेड करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे दो रिक्वेस्ट है। पहला ये कि अगर आप हमारे साथ मिलकर आईपीएल को एंजॉय करना चाहते हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कर दो, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लो। दूसरा रिक्वेस्ट ये है कि हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि यहाँ पे मैं सिर्फ ओवरव्यू बताता हूँ। असली प्रेडिक्शन जो है वो हमारे Telegram चैनल पर आता है। Final team, final verdict, toss, match, session, दुनिया भर के जो असली प्रेडिक्शन होते हैं वो हमारे Telegram चैनल पर कवर किए जाते हैं। और Telegram चैनल ज्वाइन करने वालों को मैं एक वार्निंग देना चाहूंगा कि बहुत सारे फेक चैनल्स बने हुए हैं, इसलिए कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ही ज्वाइन करना है ताकि आप फेक से बच सको। आइए शुरुआत करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो ये जो मुकाबला है अरुण जेटली स्टेडियम में खेला जाने वाला है, दिल्ली में ये मुकाबला खेला जाने वाला है, जहां पर 77 मुकाबले खेले गए हैं, 35 मैच डिफेंड हुए, 42 मैच चेस हुए हैं, एक सौ पैंसठ सत्तर के आसपास का एवरेज स्कोर है। यहाँ की विकेट डुअल रोल प्ले करती है, बैटर्स को भी फेवर करती है, बॉलर्स को भी फेवर करती है। काफी ट्रिकी पिच है ये। एक अच्छे अमाउंट में स्विंग और स्पिन देखने को मिलता है। पेसर्स भी अच्छी गेंदबाजी करते हैं, स्पिनर्स भी अच्छी गेंदबाजी करते हैं। इनिशियल ओवर्स में यहाँ पर हमें काफी मूवमेंट देखने को मिलता है, पेसर्स को काफी सफलताएं मिलती है, लेकिन जैसे जैसे मैच आगे बढ़ते जाता है बल्लेबाजी करना थोड़ा आसान होता जाता है और बैटर्स भी यहाँ पे इंजॉय करते हैं। मुझे लगता है कि 170 के आसपास का टोटल इस मैच में देखने को मिल सकता है। बात की जाए अगर हेड टू हेड बैटल्स की, तो इन दोनों टीमों के बीच सिर्फ एक ही हेड टू हेड मुकाबला खेला गया है और वो मुकाबला गुजरात टाइटंस ने पिछले साल जीता था। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा My11Circle के बारे में, जहां पर आप इस साल भी 1 करोड़ जीत सकते हो, लेकिन इस बार 1 करोड़ सेकंड रैंक लाने पर ही है। जस्ट इमेजिन कि फर्स्ट रैंक लाने पे आपको कितना मिलेगा। पिछले साल यहां पे 50 मैचों में 50 लोग करोड़पति बने थे, इसलिए इस बार मौका मिस मत करना। कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से डाउनलोड कर लेना है My11Circle को। INE2022 मेरा कूपन कोड यूज कर लेना है और जो मैं टीम बताता हूं उस टीम को फॉलो भी कर सकते हो, उससे हेल्प लेके अपनी टीम भी बना सकते हो। कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करने का फायदा यह भी मिलेगा कि आपको 20% एक्स्ट्रा बोनस के साथ साथ पंद्रह सौ रुपए का साइन अप बोनस भी मिल जाएगा। तो जल्दी डाउनलोड करो My11Circle। आइए अब टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली कैपिटल्स की। तो दिल्ली की टीम अपना आखिरी मुकाबला लखनऊ सुपर जायंट से 50 रनों से हार कर आ रही है। एक सौ तिरानवे का टोटल ये लोग चेस कर रहे थे, 20 ओवर में 143 रन ही बना पाए। इनकी बैटिंग भी एक्सपोज हो गई, इनकी बॉलिंग भी एक्सपोज हो गई और दिल्ली को अपने पुराने कप्तान की याद आ रही थी, ऋषभ पंत की याद आ रही थी। लेकिन यहां पे सीन थोड़ा बदलने वाला है, क्योंकि दिल्ली का रॉर दिल्ली में मचने वाला है, जहां पर काफी कुछ दिल्ली के कंट्रोल में होगा। शुरुआत करते हैं इनके प्लस पॉइंट से। तो कप्तान डेविड वार्नर का फॉर्म दिल्ली के लिए सबसे बड़ा कंसर्न बना हुआ था, लेकिन लखनऊ के खिलाफ वार्नर ने 50 जड़ी और अपना फॉर्म वापस पा लिया। और जब भी कप्तान बनते हैं ये, इनका एक अलग ही वर्जन हमें देखने को मिलता है और एक छोर पे तो ये टिके ही रहते हैं, चाहे वो सनराइजर्स की कप्तानी कर रहे हो या फिर दिल्ली कैपिटल्स की। डेविड वार्नर की कप्तानी पारियां बैक टू बैक आने लगती है, इनका एक अलग ही वर्जन देखने को मिलता रहता है। उसके अलावा होम एडवांटेज दिल्ली के पास रहने वाला है। दूसरा सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि इस आईपीएल में अभी तक जब ये वीडियो शूट हो रही है, पांच मुकाबले खेले गए हैं और पांच में से चार बार होम टीम जीती है। तो ऐसे में ये मुकाबला दिल्ली के घर में है, जहां पर पिच से लेकर माहौल तक सब कुछ दिल्ली के कंट्रोल में होगा। दिल्ली की बैटिंग इनकी स्ट्रेंथ है, इनकी बैटिंग काफी मजबूत नजर आ रही है, काफी डिस्ट्रक्टिव नजर आ रही है। वार्नर ने अपना फॉर्म पा लिया है, पृथ्वी शॉ आखिरी मैच को छोड़ दिया जाए तो बहुत ही अच्छे फॉर्म में है और डेविड वार्नर और पृथ्वी शॉ ने आखिरी मैच में अपना ट्रेलर भी दिखा दिया। चार ओवर में चालीस रन कूट दिए थे, थोड़ी देर और टिक जाते तो मैच भी जिता सकते थे। उसके अलावा इनके मिडिल ऑर्डर में भी काफी दमखम है। Mitch Marsh, Rilee Rossouw, Rovman Powell लगातार कंसिस्टेंसी के साथ अच्छा प्रदर्शन करके आ रहे हैं और इनमें से कोई भी अगर टिक गया तो मार मार के भूत बना सकता है, अकेले मैच जिता सकता है। अक्षर पटेल टीम को फिनिशिंग टच दे सकते हैं, साथ ही साथ इंपैक्ट प्लेयर के रूप में मनीष पांडे का इस्तेमाल किया जा सकता है अगर जरूरत पड़ी तो। तो बल्लेबाजी इस टीम की काफी मजबूत और भयानक नजर आ रही है। निगेटिव पॉइंट्स की बात की जाए तो इनकी गेंदबाजी इनकी कमजोर कड़ी साबित हो सकती है। लखनऊ के खिलाफ हमने देखा कि कैसे इनकी गेंदबाजों को भयंकर तरीके से मारा जा रहा था, जमकर कूटा जा रहा था। इनके गेंदबाज विकेट चटका रहे थे, खलील अहमद को दो विकेट मिले, चेतन सकारिया ने पचास से ज्यादा रन खर्च किए दो विकेट लेने के लिए, अक्षर पटेल को विकेट मिले, कुलदीप यादव को भी विकेट मिले, लेकिन ये सभी के सभी काफी ज्यादा एक्सपेंसिव साबित हुए। तो बॉलिंग इनकी कमजोर कड़ी है, जिसका फायदा गुजरात की टीम उठा सकती है, विरोधी टीम उठा सकती है। इनके पास क्वालिटी बैटर्स तो है, डिस्ट्रक्टिव बैटर्स तो है, लेकिन काफी ज्यादा अनप्रेडिक्टेड बल्लेबाजी है और इनके बल्लेबाज लखनऊ के खिलाफ काफी ज्यादा स्ट्रगल कर रहे थे। स्ट्राइक रेट का कंसर्न तो खुद डेविड वार्नर के साथ भी था, तो ये भी एक कंसर्न है कि इनके बल्लेबाज आखिरी मैच में स्ट्रगल करते हुए दिखाई दिए थे। टॉप फोर की बात की जाए तो इनकी तरफ से पहले टॉप फोर हो सकते हैं डेविड वार्नर, आखिरी मैच में फिफ्टी लगाई थी। जब भी कप्तान बनते हैं लगातार कप्तानी पारियां खेलते हैं, इनका अलग वर्जन हमें देखने को मिलता है। इस वेन्यू पर अट्ठाईस पारियों में सात सौ चालीस रन बना चुके हैं। दूसरे टॉप फोर हो सकते हैं मिच मार्श, आखिरी इनिंग को छोड़ दिया जाए तो सैंतालीस, साठ, इक्यासी, छप्पन बहुत ही खतरनाक फॉर्म में है और सुनने में यह भी आ रहा है कि ये गेंदबाजी भी कर सकते हैं, टॉप फोर साबित हो सकते हैं, गेंदबाजी से एक आध दो विकेट भी ले सकते हैं। पृथ्वी शॉ चालीस, तीन सौ अस्सी, चौंतीस और इस वेन्यू पर चौदह पारियों में तीन सौ चौसठ रन बना चुके हैं। पृथ्वी शॉ बहुत ही खतरनाक फॉर्म में, अगर टिक गए तो मार मार के धागा खोल सकते हैं। खलील अहमद दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। गुजरात के खिलाफ आखिरी मिनट में दो विकेट लिए थे, इस मैच में टॉप फोर साबित हो सकते हैं। अक्षर पटेल बहुत ही कमाल के फॉर्म में है, गेंदबाजी अच्छी कर सकते हैं, बल्लेबाजी भी अच्छी कर सकते हैं, लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। आइए अब बात करते हैं आज के हमारे गिव अवे क्वेश्चन की, जिसका जवाब देके आप दो सौ रुपए का कैश इनाम सीधे सीधे जीत सकते हो। गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको करना कुछ नहीं, इस वीडियो को सबसे पहले लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि Telegram चैनल पर ही गिव अवे अनाउंस करता हूं मैं और Telegram चैनल पर ही असली प्रेडिक्शन आता है, फाइनल वर्डिक्ट भी वहीं आता है। डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में दिए गए लिंक से ही हमारा Telegram ज्वाइन करना है। तो आज का हमारा सवाल ये है कि डेविड वार्नर का स्ट्राइक रेट इस मैच में कितना होगा। आखिरी मैच में डेविड वार्नर का स्ट्राइक रेट कंसर्न था, तो सवाल यही है कि कितने के स्ट्राइक रेट से वो इस मैच में बैटिंग करेंगे, जब वो आउट होंगे या फिर नॉट आउट रहेंगे तो उनका अंत में स्ट्राइक रेट कितना होगा, कमेंट करके बताइए। आइए अब गुजरात टाइटंस की बात कर लेते हैं। तो डिफेंडिंग चैंपियन गुजरात टाइटंस ने पिछले साल जहां पे खत्म किया था, कहानी को वहीं से शुरू किया है, वही तेवर, वही अंदाज, वही लक फैक्टर, कुछ भी तो नहीं बदला, सब कुछ पुराना है। चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ मुकाबला था, गुरु बनाम चेले का मुकाबला था और एक बार फिर से चेले की जीत हुई, शिष्य की जीत हुई और एक का टोटल चेस करते हुए गुजरात टाइटंस ने जबरदस्त तरीके से पांच विकेट से मुकाबला जीत लिया। शुरुआत करते हैं इनके प्लस पॉइंट से, तो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट गुजरात टाइटंस के लिए यह है कि इनके बैटर्स बहुत ही डिस्ट्रक्टिव फॉर्म में है, खास करके शुभमन गिल जो कि अपने भयानक फॉर्म को लगातार जारी रख रहे हैं, लगातार प्रलयकारी पारियां खेल रहे हैं। आखिरी मैच में भी सड़सठ रन बनाया था। तेवतिया का तेवर एक बार फिर से हमें देखने को मिला है, पिछले साल का तेवर इस साल भी ये दिखा रहे हैं, विनिंग हिट लगाया था। Finishing touch of Rashid Khan is on next level. अगर इनके मिडिल ऑर्डर पर नजर डाली जाए तो साई सुदर्शन, विजय शंकर भी अच्छे टच में दिखे, साथ ही साथ शाह ने भी अच्छी इनिंग खेली, छोटा छोटा रोल इन्होंने प्ले किया, केमियो रोल प्ले किया, बीस बीस पच्चीस पच्चीस रन बनाए, लेकिन बहुत ही अच्छे टच में नजर आए। और अच्छी बात यह है कि गुजरात टाइटंस के सभी के सभी बल्लेबाज अच्छे फॉर्म में है, साथ ही साथ हार्दिक पांड्या भी हैं जो कि अपने आप को ऊपर प्रमोट कर सकते हैं। केन विलियमसन अब नहीं है तो चौथे नंबर पर बल्लेबाजी कर सकते हैं। और गुजरात की बैटिंग बहुत ज्यादा मजबूत नजर आ रही है। वहीं इनकी गेंदबाजी की बात की जाए तो भैया राशिद खान, करामाती राशिद खान बैटिंग के साथ साथ गेंदबाजी भी अच्छी कर रहे हैं। बिग बैश में अच्छा किया, इंटरनेशनल मैचों में अच्छा किया, पीएसएल में अच्छा किया, साउथ अफ्रीका टी लीग में अच्छा किया, उसके अलावा दुबई टी ट्वेंटी लीग में बहुत ही अच्छा किया, वहां पर भी विकेट पे विकेट चटकाए जा रहे थे, दो दो विकेट, तीन तीन विकेट, चार चार विकेट, वही फॉर्म यहाँ पे भी कैरी कर रहे हैं। तो राशिद खान तुड़ुक्का इक्का साबित हो सकते हैं इस मैच में। उसके अलावा अल्जरी जोसेफ भी गजब के फॉर्म में है, चार चार पांच पांच विकेट ले रहे हैं, मतलब गुच्छे में विकेट चटका रहे हैं। सेंसेशनल शमी की भी अच्छी गेंदबाजी हमें देखने को मिली, जोशुआ लिटिल जैसा क्वालिटी बॉलर भी इस टीम के पास है। ऑप्शंस भी तो बहुत ज्यादा है ना, हार्दिक पांड्या गेंदबाजी कर सकते हैं, तेवतिया भी गेंदबाजी कर सकते हैं जो कि डोमेस्टिक मैचों में कमाल की गेंदबाजी करके आ रहे हैं, तो इनके पास ऑप्शंस भी बहुत सारे अवेलेबल है। तो बैटिंग तो इनकी है स्ट्रेंथ, लेकिन इनकी जो असली स्ट्रेंथ है, जो इनकी असली गर्मी है, वो है इनकी गेंदबाजी। वीक पॉइंट की बात की जाए तो कुछ खास वीक पॉइंट मुझे नजर नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ, केन विलियमसन पूरे टूर्नामेंट से रूल्ड आउट हो चुके हैं और केन विलियमसन जैसे प्लेयर का टीम से बाहर जाना बहुत ही बड़ी बात होती है, बहुत बड़ी बात होती है। साथ ही साथ इनकी बैटिंग थोड़ी अनप्रेडिक्टेड सी मुझे लगती है और डिपेंडेंसी जो है वो गिल की बल्लेबाजी पे है, तो ये इनके कुछ नेगेटिव पॉइंट्स है। टॉप परफॉर्मर्स की बात की जाए तो इनकी तरफ से पहले टॉप परफॉर्मर हो सकते हैं हार्दिक पांड्या, चालीस रन तीन विकेट, तेईस रन एक विकेट, तीस रन चार विकेट, बहुत ही कमाल के फॉर्म में है, आखिरी मैच को छोड़ दिया जाए तो, और बैट और बॉल दोनों से टॉप परफॉर्मर साबित हो सकते हैं। शुभमन गिल सड़सठ सैंतीस एक सौ अट्ठाईस बहुत ही कमाल के फॉर्म में है, दिल्ली के खिलाफ भी बहुत ही कमाल की पारियां खेलते हैं, आखिरी मैच में चौरासी बनाया था, उससे पहले छियालीस तीस तैंतालीस, जब भी दिल्ली मिलती है उनका दम निकाल देते हैं। राशिद खान दो विकेट, चालीस रन तीन विकेट, तीस रन चार विकेट, बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही अच्छा कर रहे हैं और ट्रेलर हमने पहले मुकाबले में देख ही लिया। नंबर दिल्ली के खिलाफ अच्छे हैं, टॉप परफॉर्मर साबित हो सकते हैं। मोहम्मद शमी दो विकेट आखिरी मैच में लिया था, इनके भी नंबर दिल्ली के खिलाफ काफी अच्छे हैं, काफी कमाल के फॉर्म में है, इस मैच में टॉप परफॉर्मर साबित हो सकते हैं। साथ ही साथ अल्जरी जोसेफ दो विकेट, पांच विकेट, तीन विकेट, चार विकेट, बहुत ही कमाल के फॉर्म में अल्जरी जोसेफ इस मैच में भी तीन चार विकेट झाड़ते हुए नजर आ सकते हैं, टॉप परफॉर्मर साबित हो सकते हैं। बात की जाए अगर हमारी Fantasy Team की, तो हमने अपनी Fantasy Team भैया My11Circle पे बनाई है, जहां पर आपको आठ गुना कम कंपटीशन मिलता है और एक करोड़ रुपया इस साल भी यहां मिल रहा है। लेकिन सेकंड रैंक लाने पे जस्ट इमेजिन की फर्स्ट रैंक लाने वाले को कितना मिल रहा होगा। तो अभी डाउनलोड कीजिए My11Circle, आपको कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो मेरी टीम के कैप्टन है हार्दिक पांड्या और वाइस कैप्टन है शुभमन गिल। मिच मार्श को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया जा सकता है। बाकी final update team, grand league की टीम आपको हमारे Telegram चैनल पर देखने को मिलेगी, तो हमारा Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना है। कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ही ज्वाइन करना है, फेक से बच के रहना है क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल्स बने हुए हैं और वैसे भी असली प्रेडिक्शन जो है वो हमारे Telegram चैनल पर ही आता है, तो इसलिए हमारा Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना।
आइए अब बात करते हैं फाइनल वर्डिक्ट की, final prediction and possible outcome की। तो मेरे एनालिसिस के अनुसार ये जो मुकाबला है 50-50 का है, बट मुझे जहां तक लगता है कि गर्मी गुजरात एक बार फिर से अपनी गर्मी दिल्ली में दिखा सकती है। जी हाँ, according to me Gujarat Titans में the winner of this match. बाकी मैं तो हमेशा से कहता हूं, सुनो सबकी करो अपनी, सबकी वीडियो देखो, सबका प्रेडिक्शन सुनो, बट सबकी वीडियो देखने के बाद, सबका प्रेडिक्शन सुनने के बाद आपका प्रेडिक्शन क्या कहता है वो ज्यादा मैटर करता है। और मुझे लगता है कि मेरी वीडियो अगर आप पूरा देखते हो तो आपको मेरा वेट नहीं करना होगा, किसी का भी वेट नहीं करना होगा। मेरी वीडियो एक बार अगर आप पूरा देख लेते हो तो आप खुद ही डिसाइड कर सकते हो कि किसको पिक करना है किसको नहीं करना है, मतलब सब कुछ क्लियर हो जाता होगा आई थिंक, क्योंकि मैं इसी हिसाब से रिसर्च करके वीडियो बनाता हूँ। खैर ये थी आज की वीडियो, मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और पहली बार इस चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें और हमारा Telegram चैनल भी जरूर ज्वाइन कर लेना। धन्यवाद।